एक्सरसाइज है वो करते हैं। ये है हमारा फर्स्ट पॉइंट। नीचे गुरमुखी और देवनगरी देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ो और हिंदी शब्दों में लिखने का अभ्यास करो। तितली को हिंदी में लिखना है, फिर तितली, रंगोली रंगोली लिखना है, नानी नानी लिखना है, बसंत बसंत लिखना है, सियानी सियानी और परी परी लिखना है। जो आपको दिए हुए हैं पंजाबी के वर्ड, उसको हमने हिंदी में लिख देना है। नीचे एक ही अर्थ के लिए पंजाबी और हिंदी भाषा में शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ो और हिंदी वाले शब्दों को लिखो। आगे है खम्ब। खम्ब जो होता है वो पंजाबी में होता है, पंख जो होता है हिंदी में। रुत ऋतु, सपना सपना स्वपन, ठीक है। वन सवन्नी रंग बिरंगी, हथ हाथ, सुनहरा सोना या स्वर्ण, सुनहरा तो या सोना उसको हम हिंदी में स्वर्ण बोलेंगे। आगे है हमारा पॉइंट, पढ़ो समझो और लिखो, ठीक है बेटा। ये है आ, स प्लस व इक्वल टू आधा स प्लस व या स और न है, प आ और न, आधा स व प न, स्वपन, ठीक है। कैसे बना है ये स्वपन, उसके जो ये वर्ड है स्वपन उसको खुल कर लिखा हुआ है। आगे है स व र न, स्वर्ण, मतलब ये देखो जैसे पूरा पूरा लिखा है, यहाँ पे पूरा स लिखा हुआ है वो और र नौ के ऊपर है ना, तो ये र लिखा है फिर नौ लिखा है, इसका मतलब ये पूरा स्वर्ण बन गया, ठीक है। इसके आगे हमने करना है शब्द अर्थ। शब्द अर्थ में फर्स्ट वर्ड है ए, अलग रंगोली। रंगोली किसको बोलते हैं? अलग अलग रंगों का मेल, ठीक है। त्योहार आदि पर रंगीन बुरांडे से फर्श पर किए जाने वाली चित्रकारी रंगोली उसको बोलते हैं, जो हम अपने रंगोली सजाते हैं फंक्शनों पर, ठीक है। या कोई भी फेस्टिवल होता है तो हम अपने स्कूल में या घर में रंगोली सजाते हैं ना, उसको रंगोली बोलते हैं। आगे है स्वपन, सपना, लुभाना, मोहित करना, रुत ऋतु ते स्वर्ण सोना, स्वर्ण को सोना भी बोलते हैं, ठीक है बेटा जी। आगे हमने इसकी एक्सरसाइज आगे करनी है, पेज फोल्ड कर लो, पलट लो। ये हमारा लिखा हुआ है कविता की लाइनें पूरी करो। लाइन नंबर वन पे है रंग बिरंगी जिसकी झोली, ठीक है, रंग बिरंगी डैश लिखा हुआ ना, तो आपने लिखना है जिसकी झोली। पंखों पर डैश, आपने लिखना है पंखों पर जिसकी रंगोली, ठीक है। आगे सेकंड है रुत बसंत में आती तितली, गीत खुशी के गाती तितली, ठीक है बेटा जी। आगे हमारा नेक्स्ट पॉइंट है बताओ, जिसको हम क्वेश्चन आंसर बोलते हैं। तो ये हमने करने हैं क्वेश्चन आंसर। तितली के <clears throat> तितली के पंख कैसे होते हैं? आपने लिखना है तितली के पंख रंग बिरंगे होते हैं। तितली किस ऋतु में दिखाई देती है? तितली बसंत ऋतु में दिखाई देती है। और थर्ड है हमारा क्वेश्चन, नानी किसकी कहानियाँ सुनाया करती थी? आपने बोलना है नानी स्वर्ण परी की कहानियाँ सुनाया करती थी। आगे है तुक मिलाओ। आपने तुक मिलाओ, जैसे चोल चोली लिखा हुआ है उसको रंगोली बना दिया। इठलाती, लुभाती, सजाती, शर्माती, आती और गाती, ठीक है। आगे है हमारे वाक्य बनाओ। रंग बिरंगी, ठीक है, तितली रंग बिरंगी होती है, ये तो सभी को पता है कि तितली रंग बिरंगी होती है। आपने ये वाक्य बना देना है कि तितली रंग बिरंगी होती है। आगे है बसंत, तितली बसंत ऋतु में आती है। आगे है कहानी, हमारी दादी ने कल हमें कहानी सुनाई, ठीक है। सियानी, सीमा बहुत सियानी लड़की है। ये नहीं कि आपने पोएम में से लेने या वाक वाक बनाओ, आपने अपनी तरफ से भी कुछ लिख देना है। कहीं से भी वर्ड बनाना है, सेंटेंस पूरा बनाना है, लेकिन जो वर्ड दिया हुआ है जैसे सियानी दिया तो वो आपका जो सेंटेंस है उसमें सियानी आना चाहिए, ठीक है बेटा जी। आगे है रचनात्मक कौशल। तितली को उड़ते हुए देखो, तितली का चित्र बनाओ और उसमें रंग भरो, ठीक है। आपने, आपको पता ही है बेटा, आपने बहुत बार देखी होगी तितली, ठीक है, तो उसका आपने चित्र बना देना, उसमें रंग बिरंगे कलर फिल कर देने हैं, ठीक है। इस तरह ये हमारा लेसन जो है, कविता जो है तितली रानी कंप्लीट हो गया। मुझे पूरी आशा है कि आपको मेरा ये सारा लेसन अच्छी तरह से समझ आया।